ये चमत्कार आप सभी के जीवन में पहली बार हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कलयुग में पहली बार ऐसी घटना हो रही है और वो भी आपके ही जीवन में। तो दोस्तों, आप सोच सकते हैं कि कैसे आप इतने बड़े भाग्यशाली इंसान बन गए हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं, अपने मुंह पर ताला लगा लो, लेकिन कहीं पर ढिंडोरा मत पीटना। जो राज की बात इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि यह बात कोई भी जान लेगा तो यह आप सभी के लिए बहुत बड़ा नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसलिए इस वीडियो को आप शांत मन से अकेले में ही देखना। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दी तीन बार अवश्य लिखिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आप सभी के जीवन काल में एक साथ दो दो बड़ी घटनाएं आने वाली हैं। जी हाँ दोस्तों, कलयुग में ऐसी भयंकर घटना पहली बार हो रही है जो आपके दुश्मनों की रातों की नींद उड़ा कर रख देगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कामयाबी ही आप सभी को इतनी बड़ी मिलेगी, आपके दुश्मन देखकर बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आप सभी के नाम के चर्चे गांव-गांव में होने वाले हैं और सभी लोग कहेंगे कि वाह, नसीब हो तो ऐसा, किस्मत हो तो ऐसी। जी हाँ दोस्तों, अब आप सभी का मन सम्मान गांव समाज में ही नहीं बल्कि पूरे शहर में गूंजेगा। जहां पर भी आप जाएंगे लोग आपको सम्मान देंगे, क्योंकि दोस्तों आपको कामयाबी और सफलता ही कुछ ऐसी मिलने वाली है जिससे पूरे समाज में आपका नाम होगा। लेकिन ऐसा शुभ समय सभी के जीवन काल में नहीं आता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और ये समय जो कदम आपको फूंक फूंक कर रखना है, क्योंकि दुश्मन कभी भी आपको खुश नहीं देखना चाहते हैं। वह हमेशा आपको गिरने के लिए, आपको बर्बाद करने के लिए कदम उठाते हैं। और इस बात भी अगर आपकी तरफ बढ़ेंगे तो कोई ना कोई आपके खिलाफ षड्यंत्र रचाएंगे। कौन सी सावधानी रखनी है विस्तार से जानकारी देंगे। तो वीडियो कितनी महत्वपूर्ण है इस बात का अंदाज़ा तो आप लगा ही चुके होंगे। तो हम आपसे अब पूछते हैं कि आप आगे बढ़ते हैं और आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आप इसे ध्यान से देखिएगा, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। जिसकी फितरत हमेशा बदलने की होती है वो कभी किसी का नहीं हो सकता, चाहे वो समय हो या इंसान। अपनी आशा उम्मीद के संग काम शुरू कर सकते हैं। अधिक कल्पना और विच-, नए विचारों के कार्य क्षेत्र में आपको बेहतर प्रयास मिलेंगे। आप अपने खुद की प्रेरणा की बेहतर समझ आपको आ सकती है। आप किसी अधूरी योजना को आगे भी बढ़ा सकते हैं। प्रयत्न सफल होंगे, लोग मदद करेंगे। बड़े लेन देन करते समय आपको सतर्क रहना होगा। परिवार से संबंधित नाराज़गी काफ़ी हद तक दूर होगी। किसी भी व्यक्ति की मदद करने से पहले आपको अपने काम पर ध्यान देना होगा। नौकरी पेशा लोगों का काम की जगह अपेक्षा के अनुसार जिम्मेदारी मिलेगी, इस कारण काम पर फोकस रहेगा। पार्टनर और परिवार से चर्चा ही करते ही आपको निर्णय लेना होगा। सिर दर्द की समस्या भी रह सकती है, कुछ परेशानियां भी आ सकती हैं, लेकिन दोपहर से स्थिति का इस कामों में सफल होंगे। लेकिन इस समय आप लोगों को संभलना चाहिए।
नए संबंधी सफलताएं मिलेंगी। आपको परिवार का उत्साह का माहौल रहेगा। आय काफ़ी अच्छी रहेगी और हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी। आय में वृद्धि हो सकती है। विरोधी परास्त होंगे। नए वाहन की प्राप्ति भी आपको होगी। कुछ खास सावधानियां। अभी आर्थिक कश्मकश जारी रहेगी। खर्चों में कटौती करना भी काफ़ी मुश्किल होगा। छोटी मोटी बातों को परेशान हो जाना आप लोगों का स्वभाव रहेगा। रिश्तेदारों के साथ में संबंधों में कुछ खटास ना आने दें। गुस्से से आपको वातावरण को दूषित हो सकता है। बात करते हैं लव लाइफ के बारे में। पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति सहयोग और विश्वास घर की सुख शांति को बनाकर रखेगा तथा आप किसी निकट संबंधी के यहाँ डिनर पर जाने का प्रयास कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर स्थितियाँ उत्पन्न करने वाला है। नई उपलब्धियाँ आपकी आपका इंतज़ार कर रही हैं। व्यापार में नया कार्य मिलेगा। पद की तुलना में काफ़ी प्राप्त कर रहे थे। बिजनेस में नयापन लाने के लिए समय के मुताबिक मुलाकात करने की आवश्यकता है। इससे आपको फ़ायदा होगा। किसी प्रभावशाली व्यक्ति के योगदान से कुछ बेहतरीन परिस्थितियां भी बन सकती हैं। किसी भी तरह की यात्रा करना उचित नहीं है। ध्यान रखें कि बिजनेस कर रहे लोगों की योजनाओं पर यदि विराम लगा हुआ था तो फिर से आपको शुरुआत करनी पड़ सकती है। परिवार के किसी सदस्य की सेहत को लेकर के यदि आप चिंतित हैं, जिसके लिए भागदौड़ भी अधिक होगी। परिवार में किसी जन्मदिन नामांकन आप लोगों के लिए कुछ खास नामकरण, मुंडन आदि की पार्टी हो सकती है, जिसमें परिजनों का आना जाना लगा रहेगा। आप किसी धार्मिक आयोजन में भी जा सकते हैं। नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने कामों को पूरा करने के लिए अपनी सहयोगियों से मदद लेनी पड़ सकती है। बात करते हैं सेहत के बारे में। आप पिछले कुछ समय से स्वास्थ्य के भावों में कुछ काम दिन सख्त दिनचर्या का पालन कर रहे हैं। आपको अब इसका लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा। यदि आपने अपने खान पान में कुछ परिवर्तन किया है तो आपको आज इस कारण अपने स्वास्थ्य में सुधार देखने को दिखाई देगा। आप अपने जीवन से संतुष्ट हैं और आप अपने साथी के साथ इस समय का आनंद उठा रहे हैं। मिलने वाले अवसरों को आप अपने हाथ से जाने ना दें, खासकर जब बात रोमांच और अंतरंगता की हो। आपकी लव लाइफ बहुत ही रसपूर्ण है, किंतु कुछ उतार चढ़ाव आज आपके मूड को परिवर्तित कर सकते हैं। आप अपने पार्टनर की सुने और थोड़ा शांत रहें। यदि आप दोनों किसी भी काम को साथ मिलकर करेंगे तो आपको हमेशा सफलता प्राप्त होगी। यदि आपका प्रेमी कहीं दूर है तो आज मिलने की संभावना है। यदि आप अपने रिश्ते को व्यवस्थित करना चाहते हैं तो आज का दिन सर्वोत्तम है। आप अपने परिवार के मध्य में आप अपने आप को व्यक्त करें। आप अपने ग्रह की स्थिति के कारण आप में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, जिससे कि आप लोगों का परिवार काफ़ी खुश होगा। आज आप अपनों के साथ जश्न मनाने का बढ़िया दिन है।
देखभाल और चिंता को दिखाने के लिए आप अपने परिवार के साथ समय बिताएं। आपके इन भावों को देखकर वह बहुत खुश होंगे। बात करते हैं करियर के बारे में। आज आपको आपके कार्य क्षेत्र में एक मूल्यवान सुझाव किसी निकट व्यक्ति जो आपके हृदय के पास में हो उससे मिल सकता है। यदि आप उसकी बात को ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो आप आगे जाकर आप अपने भविष्य में अनुकूल प्रभाव पड़ सकता है। आपको उड़ती हुई धूल को हटाना है और गंभीरता से भले और बुरे के बारे में सोचने की आवश्यकता है कि किस दिशा में आपका नौकरी या फिर कार्य क्षेत्र जा रहा है। विवेकपूर्ण तरीके से आप अपने कार्य क्षेत्र के बारे में सोचना समय की प्राथमिकता बनाएंगे। अभी काम में आपको किसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अपने कार्य के संचार, प्रसार और बिक्री प्रस्तुति के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। बिजनेस पार्टनर के परिवार के साथ समय बिता करके आज आप कुछ नया सीख सकते हैं। इस चरण में छोटी यात्राओं की भी संभावना बन रही है। आज आपका ध्यान आपके करियर के मुख्य मुद्दों पर होगा। आप महत्वाकांक्षी हैं और आप लोगों के इसी गुण से आपकी कंपनी को फायदा होगा। बहुत समय से अटके हुए सौदे और मुद्दे भी आपको लाभ पहुंचाएंगे। विज्ञापनों और ग्राहकों के माध्यमों से आप अपनी स्थिति को काफ़ी मजबूत कर सकते हैं। प्रतिस्पर्धा की भी मदद मिलेगी या फिर मिलती है। व्यवसायिक संपर्कों को और अधिक मजबूत करें। पब्लिक रिलेशन आपके लिए व्यवसाय संबंधित नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं। शांति बनी रहेगी, आय में सुधार होगा, कुछ नया या फिर अच्छा होने की संभावना है। स्थायी संपत्ति में वृद्धि के संकेत हैं। दोपहर में सतर्क रहना होगा। यात्रा का योग बन रहा है जो लाभदायक होगा। परिवार का साथ मिलेगा। व्यापार में विशेष सफलता मिलने के योग हैं। नौकरी में घर से बाहर रहना पड़ सकता है। बचपन की कोई घटना अचानक आपके दिमाग पर ताज़ा हो जाएगी। आज कोई भी प्रमुख निर्णय लेने से बचें। आप कुछ दिनों के लिए इन्हें स्थगित कर सकते हैं। गरीबों और असहाय लोगों को मदद करने में कुछ समय बिताएं क्योंकि यह आपको संतुष्टि और सही दिशा प्रदान करेगा। भौतिक सुखों को लेकर के आप चिंतित नहीं होंगे। आप अपने हारने को डर को उत्साह से बड़ा होने न दें, अन्यथा आप जीत नहीं पाएंगे। बच्चे आपके शाम को खुशी की चमक काफ़ी हद तक कर सकते हैं। थकाव और उबाव दिन को अलविदा कहने के लिए कुछ बढ़िया दिन की योजना बना रहा है। उनका साथ आपके शरीर में फिर से ऊर्जा भर देगा। केवल एक दिन को नज़र में रख करके जीने की अपनी आदत को आपको थोड़ा सुधारना चाहिए और ज़रूरत से ज़्यादा वक्त व पैसा मनोरंजन पर खर्च ना करें। आपका मजाकिया स्वभाव सामाजिक मेलजोल की जगहों पर आपकी लोकप्रियता में बढ़ोतरी करेगा। प्रेमी एक दूसरे की पारिवारिक भावनाओं को समझेंगे। इस राशि के जातक खाली वक्त में आज किसी समस्या का समाधान निकालने की कोशिश कर सकते हैं।
वैवाहिक जीवन की सबसे आज आपके वैवाहिक जीवन में सबसे अच्छे दिनों में से एक खास दिन हो सकता है। आपको अपने जीवन साथी या फिर दोस्तों के साथ में ऑनलाइन मूवी देख करके आप अपने लैपटॉप व इंटरनेट का सही इस्तेमाल कर सकते हैं। दैनिक गतिविधियां व्यवस्थित रहेंगी, आय की स्थिति में भी सुधार आएगा। सुकून पाने के लिए आपको कुछ समय के लिए थोड़ा समय व्यतीत करना है। आत्म अवलोकन करने से आप लोगों को कई समस्याओं का हल मिलेगा तथा आज आप मानसिक शांति भी अनुभव कर सकते हैं। अपने व्यक्तिगत दायरा बनाते हुए परिवार के लोगों के साथ में बातचीत करें। वक्त के अनुसार जिन बातों में बदलाव आ रहा है उन्हें स्वीकार करने की आपको आवश्यकता है। सेहत से संबंधित तकलीफ को नज़रअंदाज ना करें। पैसों से संबंधित चिंताएं और समस्याएं हो सकती हैं। कार्य प्रणाली पर विशेष रूप से ध्यान दें, नहीं तो आप लोगों को बड़ी मुसीबतों का सामना भी करना पड़ सकता है। इसके साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि काम में बदलाव करने के लिए आपको प्रयत्न बढ़ाने की आवश्यकता है। पार्टनर की गलत बातों पर ध्यान ज़रूर दें। एक दूसरे के लिए नाराज़गी महसूस हो सकती है। आज के दिन आपके लिए बिजनेस के लिहाज से अच्छा रहने वाला है। आय बेहतर रहेगी और कार्यों में भी सफलता आपको मिलेगी। बड़े लोगों से सकारात्मक आश्वासन प्राप्त होगा और वहीं स्थिति भी आप लोगों की विपरीत हो सकती है। व्यय की अधिकता रहेगी, सहयोग करने वाले पीछे हटेंगे, आय में गिरावट होगी और परेशानियां भी अधिक रहेंगी। बात करते हैं आज के खास उपाय के बारे में। आज आपको पीले वस्त्र धारण करने हैं, ये आपके लिए शुभ रहेगा। आज आपका लकी अंक रहेगा दो और लकी रंग रहेगा लाल।